हेलो फ्रेंड्स, तो आज की रेसिपी को बनाने के लिए हमने ले लिए एक लौकी। लौकी को हमने बीज निकाल लिया था, उसके बाद हमें इसे कद्दूकस कर लिया फ्रेंड्स, और इसका पूरा पानी अच्छी तरह से ही आपको रिमूव कर देना, निचोड़ देना अच्छी तरह से। तो 1 कटोरी लौकी का कद्दूकस किया हुआ ले लिया हमने। एक बाउल लेना है, उसमें इस लौकी के कद्दूकस किए हुए मिश्रण को खाली कर लेना है आपको। इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा प्याज बारीक कटा हुआ, बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे हम इसमें थोड़ी और। इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे कलर के लिए हल्दी पाउडर और टेस्ट टू अकॉर्डिंग इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसमें डालेंगे ज़रूरत अनुसार बेसन। बेसन आपको ज़रूरत अनुसार डालना है, जितने में आपके पकोड़े बन जाए, कोफ्ते बन जाए, उतना अभी हम इसमें बेसन डालेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने अभी आधा कटोरी बेसन लिया है। इसे अच्छी तरह से हम इन सब सारी सामग्री को मैश करेंगे। अगर ज़रूरत होगी तभी हम इसमें और बेसन डालेंगे, वरना इसमें ही हम बना लेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज हम बना रहे हैं लौकी की कोफ्ते वाली कढ़ी। कढ़ी तो आपने फ्रेंड्स बहुत बार खाई होगी, बट आपने सिर्फ पकोड़े की कढ़ी बनाई होगी। आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स लौकी के कोफ्ते की कढ़ी, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है खाने में। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। recipe अच्छी लगे तो रेसिपी को लाइक ज़रूर करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें फ्रेंड्स। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे फ्रेंड्स। तो इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और मुझे लग रहा है इतने में हमारे जो है कोफ्ते बन जाएंगे। इसमें अच्छी सी बाइंडिंग आ गई है। तो आपको ज़रूरत अनुसार बेसन ही डालना है, ज़रूरत से ज़्यादा भी बेसन इसमें नहीं डालना है फ्रेंड्स। अब हमने ऑयल को गर्म कर लिया है। हाई फ्लेम पर गर्म करके ऑयल को मीडियम कर लीजिए, लो लो फ्लेम पर बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो ऑयल एब्जॉर्ब कर लेंगे आपके पकोड़े। तो इस तरह से कुछ हाथ से दबाते हुए कोफ्ते का शेप देते हुए आप पकोड़ों को तल लें फ्रेंड्स। ज़रूरी नहीं है आपको एकदम गोल बनाना, कुछ इस तरह से आप हाथ से शेप देकर बना सकते हैं।
एक बार में उतने ही कोफ्ते डालें फ्रेंड्स जितने आसानी से कढ़ाई में आ जाए। बहुत ज़्यादा अगर आप कोफ्ते कढ़ाई में डाल देते हैं तो जो हमारा ऑयल है उसका टेम्परेचर कम हो जाता है फ्रेंड्स, और हमारा जो कोफ्ता है वो सिक नहीं पाएगा और फूटने लग जाता है। इसलिए हमें ज़रूरत अनुसार ही क्वांटिटी इसमें डालनी चाहिए जितना इजीली आ जाए। तो फ्लेम को मीडियम कर लीजिए और मीडियम फ्लेम पर आप इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिए। इन कोफ्तों को फ्रेंड्स थोड़े से हम डार्क कलर में ही फ्राई करेंगे। आप इसमें फ्रेंड्स बेकिंग सोडा भी थोड़ा सा डाल सकते हैं, एक चुटकी। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके जो कोफ्ते थोड़े हार्ड बनेंगे तो आप इसमें बेकिंग सोडा चुटकी भर डाल सकते हैं। अब हम इन्हें अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे फ्रेंड्स। तो कोफ्ते वाली जो हम बना रहे हैं फ्रेंड्स कढ़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। लौकी के कोफ्ते वाली कढ़ी आपने अगर नहीं बनाई है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपके बच्चे लौकी खाना पसंद नहीं करते हैं और उनको एक खिलाने का तरीका आप सोच रहे हैं, अगर आपके बच्चे कढ़ी में खा सकते हैं तो इस तरह से बनाकर आप ज़रूर दीजिएगा। तो अच्छी तरह से हमें इन्हें गोल्डन फ्राई कर लेना है। थोड़ा सा डार्क कलर ही मैं इसे करूँगी, इससे जो कढ़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। तो सभी को फ्राई करने के बाद हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में फ्रेंड्स। अब हमने फिर से एक बाउल ले लिया है फ्रेंड्स और अब हमें डालना है इसमें एक छोटा कटोरी बेसन। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, जिस कटोरी से हम बेसन डालना है वो छोटे चार चम्मच बेसन होगा। कम आप बेसन डालिएगा, ज़्यादा बेसन नहीं डालिएगा वरना कढ़ी का मज़ा नहीं आता है। तो कम बेसन ही डालकर आप बनाइएगा। छोटी कटोरी से मैंने डाला है बेसन यहाँ पर और मैंने यहाँ पे यूज़ किया है फ्रेंड्स खट्टा दही। तो दो कटोरी खट्टा दही डाला है मैंने, एक कटोरी बेसन में दो कटोरी खट्टा दही फ्रेंड्स, क्योंकि कढ़ी जो है वो खट्टी ही पसंद आती है। आप अगर खट्टा नहीं पसंद करते तो मीठा दही, फ्रेश दही भी ले सकते हैं। आधा चम्मच मैंने इसमें डाल दिया हल्दी पाउडर कलर के लिए, बहुत ही अच्छा कलर आएगा कढ़ी में। थोड़ी सी हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर भी फ्रेंड्स। और इन सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि हमारे जो बैटर में गुठली बिल्कुल भी ना पड़े। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक स्मूथ बैटर, पतला सा बैटर बनाना है फ्रेंड्स, एकदम पतला बनाना है, क्योंकि ये पकते पकते कढ़ी आपकी गाढ़ी होगी। अभी जब आप इसे 10 मिनट पकाएंगे तो आपकी कढ़ी जो है वो गाढ़ी होगी।
तो पानी जो आपको डालना है फ्रेंड्स काफ़ी मात्रा में डालना है, दस गुना पानी डालना है। जैसे कि आपने दो कटोरी दही लिया था तो आप इसमें दस कटोरी कम से कम पानी डालिए। तो कढ़ी बनाने के लिए आप इस रेशियो को फॉलो करें। आपको ऐसा लग रहा होगा कि कढ़ी का बैटर अभी पतला है फ्रेंड्स, बट ये दस मिनट अभी उबलेगी तब ये सही टेक्सचर में आ जाएगी। तो इसे अच्छी तरह से विस्कर से मैंने विस्क कर लिया है। तो चलिए अब चलते हैं कढ़ी को तड़का लगाने की ओर। सभी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं इसमें। आपको इसमें स्वादानुसार नमक भी डालना है फ्रेंड्स, नमक भी डाल लीजिएगा स्वादानुसार। तो यहाँ पे मैंने वापस से वही कढ़ाई ले ली है, एक्स्ट्रा ऑयल को मैंने खाली कर लिया फ्रेंड्स, और चार बड़े चम्मच इसमें ऑयल मैंने रहने दिया है ताकि इसी में हम अपनी कढ़ी को बघार सकें। तो तेल आपका गर्म हो गया है तो एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें डाल दी छोटी वाली राई, आधा चम्मच जीरा और आधे से थोड़ा कम मेथी दाना। इन तीनों चीज़ों की खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी आती है फ्रेंड्स, तो इसे स्किप बिल्कुल ना करें। और चार सूखी लाल मिर्च डाल दिए मैंने और पाँच से छः कली लहसुन की बारीक काट के डाल दिए फ्रेंड्स। तो इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से चटक जाने के बाद इसमें डाल दिए मैंने करी लीव्स, करी पत्ता डाल दिए फ्रेंड्स, क्योंकि करी पत्ता की खुशबू बहुत ही अच्छी आती है, इसके बिना कढ़ी अधूरी है। साथ में हम डाल देंगे दो चुटकी हींग। हींग का फ्लेवर और खुशबू बहुत ही अच्छी आती है कढ़ी में, तो हींग और करी पत्ता और राई को बिल्कुल भी स्किप ना करें फ्रेंड्स। इसमें डाल देंगे अब हम स्वाद अनुसार नमक। पहले हम नमक नहीं डाले थे फ्रेंड्स, नमक अब हम अभी डाल रहे हैं। और नमक डालने के बाद आप देख सकते हैं कि कितनी पतली लग रही है आपको कढ़ी, बट ये पतली नहीं है फ्रेंड्स। अभी हम जब इसे दस मिनट बॉईल करेंगे तो इसकी थिकनेस सही आ जाएगी। तो फ्लेम को मीडियम कर लें फ्रेंड्स और इसे 10 मिनट तक अच्छी तरह उबाल लें। आप देख सकते हैं अच्छी तरह से उबाल आ रहा है हमारी कढ़ी में, तो 10 मिनट तक आप इसे कढ़ी को बॉईल कर लें, उबाल लें। 10 मिनट में आपकी कढ़ी बनके तैयार हो जाएगी फ्रेंड्स।
तो अच्छी तरह से आपकी कढ़ी उबल गई है। इसे बीच बीच में चम्मच से चलाते रहें, इसमें चम्मच डाल के रखें फ्रेंड्स, वरना जो आपकी कढ़ी है गिर सकती है। तो इसमें चम्मच को डालकर ज़रूर रखें। चम्मच डाल के रखने से क्या होता है कि आपकी कढ़ी उबल कर नीचे नहीं गिरती गैस से। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स कढ़ी की। तो 10 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। अब हम इसमें अपने बनाए हुए कोफ्ते डाल देंगे लौकी के। लौकी के कोफ्ते की कढ़ी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है, ट्राई ज़रूर करिएगा मेरी रेसिपी को आप भी। आपने बहुत बार कोफ्ते मसाले में बनाए होंगे, बट कभी कोफ्ते को आप कढ़ी में बनाकर देखिएगा, लाजवाब टेस्ट आता है फ्रेंड्स इसका। अच्छी तरह से हम इसे मिक्स करेंगे और इसे दो से तीन मिनट कोफ्ते के साथ आपको और बॉईल कर लेना है फ्रेंड्स। आपको तुरंत गैस नहीं बंद करना है, आपको कोफ्ते डालने के बाद इसे दो से तीन मिनट और बॉईल करना है, ताकि जो हमारे कोफ्ते हैं अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए, इनके अंदर एब्जॉर्ब हो जाए फ्रेंड्स। कढ़ी जो है अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाए, तभी आपके पकोड़े भी बहुत ही अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो दो तीन मिनट आप इसे अच्छी तरह से बॉयल दे दें। चलिए फ्रेंड्स, अब इसके लिए एक स्पेशल तड़का बनाते हैं। तो तड़का तो हम पहले भी लगा चुके हैं फ्रेंड्स, लेकिन ऊपर से जब तड़का लगाते हैं तो उस कढ़ी का स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है फ्रेंड्स। तो इसमें मैंने दो लहसुन को बारीक काट के डाल दिया तड़के पैन में फ्रेंड्स। उसके बाद आपको ये सब प्रोसेसिंग लो फ्लेम पर ही करनी है, ताकि आपके जो मसाले हैं वो जले ना। तो लहसुन हमारा अच्छी तरह से लाल हो गया। अब हम इसमें डाल रहे हैं लाल मिर्च। आ, मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च और सूखी लाल मिर्च का यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स। गैस को ऑफ़ कर दें ताकि मसाले आपके जले ना। तो यहाँ पे हमने कढ़ी को सर्व कर लिया फ्रेंड्स। चलिए ऊपर से हम इसमें लगा लेते हैं बढ़िया सा मज़ेदार सा खुशबूदार सा तड़का जो हमने अभी बनाया है फ्रेंड्स। देख सकते हैं आप हमारी कढ़ी जो कितनी लाजवाब बनी है, देख कर ही मुंह में पानी आ रहा है फ्रेंड्स। तो अब हम इसके ऊपर डाल देंगे बनाया हुआ तड़का। बहुत ही ज़्यादा शानदार लगती है फ्रेंड्स ये वाली कढ़ी। ट्राई ज़रूर करिएगा, रेसिपी को लाइक ज़रूर करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा मेरी रेसिपी को। इसी तरह की मज़ेदार सी रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ फ्रेंड्स। डेली रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फ्रेंड्स आपसे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।